Hold up.
Hello guys, welcome back my YouTube channel Rohit Hairstylist. तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आ गया हूँ बहुत ही आसान तरीका जिससे आप लोग naturally hair fall, dandruff remove, hair line residencing ये सब प्रॉब्लम को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो मैं आप लोग को बहुत ही डिटेल में इस वीडियो को बताऊंगा कि इस लॉकडाउन में आप अपने इन सब प्रॉब्लम को सोल्यूशन कैसे पा सकते हैं। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम headshave कराएंगे, क्योंकि इस लॉकडाउन में हम ऐसे भी घर बैठे हैं, तो घर बैठे हम अपने बालों को आसानी से headshave के ज़रिए कंट्रोल कर सकते हैं। बहुत लोगों को headshave कराना बहुत ही पसंद नहीं है, बहुत ही ख़राब लगता है, बट अगर बालों को बचाना है तो आपको headshave एक बार ज़रूर कराना पड़ेगा। बहुत लोग बोलते हैं कि headshave में कितनी बार करना चाहिए, तो अगर आप लोग को डैंड्रफ ज़्यादा है तो आप लोग 10 डेज़ में एक बार और फिर 10 डेज़ में जब थोड़े थोड़े शॉर्ट hair रह जाए तब एक बार वापस से आप लोग headshave कराइए, क्योंकि स्कैल्प जब तक क्लीन नहीं होगा आपका डैंड्रफ नहीं जाएगा। तो अगर डैंड्रफ का प्रॉब्लम है आपको तो आप लोग 10 डेज़ में 2 बार headshave कराइए, 10-10 डेज़ के गैप में। तो ये तो बात होगी डैंड्रफ की। अब हम बात करेंगे कि हमारे हेयर फॉल को कैसे कंट्रोल किया जाए। तो देखिए, सब चीज़ का एक ही इलाज है, डैंड्रफ का हो, चाहे हेयर फॉल का हो, चाहे हेयर लॉस का हो, चाहे आपके बाल पतले होते हों, तो सब चीज़ का एक ही और सबसे बेस्ट इलाज है headshave, headshave और headshave. देखिए, लॉकडाउन का बहुत ही बेस्ट टाइम मिला है जिसमें आप लोग headshave कराकर घर पे रह सकते हैं, कहीं जाना नहीं है। अगर आप लोग को headshave पसंद नहीं है तो आप लोग headshave कराइए और घर पे रहिए, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखिए, आप लोग देख सकते हैं वीडियो में जिनका हम headshave कर रहे हैं उनके बाल इतने पतले हो चुके हैं, जिसकी वजह से उन्हें हमने एडवाइस किया कि वो अपने बालों का headshave कराएं। अगर उन्होंने headshave नहीं कराया तो फ्यूचर में उनके बाल ज़रूर चले जाएंगे। इसीलिए हमने इन्हें सजेस्ट किया कि आप headshave कराइए और अपने बालों को बचाइए। और हाँ, हम लोग आपको भी एडवाइस करते हैं कि अगर आपको हेयर फॉल, डैंड्रफ या फिर हेयर लाइंस का प्रॉब्लम है तो आप लोग भी headshave कराइए इस लॉकडाउन में और अपने बालों को बचाइए। तो आप लोग देख सकते हो बहुत ही प्यारा headshave चालू है, एकदम स्कैल्प देख सकते हो आप लोग डैंड्रफ की वजह से कितना ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से उनका हेयर फॉल हो रहा था। तो हेयर फॉल में headshave कराइए और उसके बाद में उसे अच्छी तरह से ऑयलिंग करिए। अगर आप लोग डॉक्टर का ट्रीटमेंट लेते हो तो डॉक्टर के ट्रीटमेंट में आप लोग जब तक मेडिसिन लेते रहेंगे तभी तक आपको इसका असर होगा, आपके हेयर फॉल नहीं होंगे, डैंड्रफ कंट्रोल रहेंगे। बट जैसे ही आपने मेडिसिन खाना बंद कर दिया, आपको हेयर फॉल का प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा। आप लोग लाइफ टाइम तो मेडिसिन खा नहीं सकते, तो सबसे बेस्ट तरीका है, मैं चाहता हूँ कि ये प्रॉब्लम से आप बचे रहें, क्योंकि आजकल हेयर फॉल का प्रॉब्लम बहुत लोगों को है। तो मैंने जो एडवाइस दिया है उस एडवाइस पे आप लोग headshave कराइए और अपने प्यारे प्यारे सुंदर बालों को बचाइए और साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही आप लोगों के लिए आसान सा तरीका लेकर आता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।